कहना चाहता
इस वक्त एक बड़ा अपडेट, बड़ी जानकारी मिल रही है हरियाणा से जुड़ी हुई। भूपेंद्र हुड्डा अपनी सीट से चुनाव जीत गए हैं और सत्तर हजार छह सौ छब्बीस वोट के बड़े अंतर से भूपेंद्र हुड्डा ने यह चुनाव जीता है। गढ़ी सांपला किलोई सीट, भूपेंद्र हुड्डा वहां से चुनाव लड़ रहे थे और भूपेंद्र हुड्डा गढ़ी सांपला किलोई से चुनाव जीत गए हैं। भूपेंद्र हुड्डा को आ, ये बड़ी जीत मिली है। जीत का अंतर है सत्तर हजार छह सौ छब्बीस वोट का। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, भूपेंद्र हुड्डा अपना चुनाव जीत गए हैं, लेकिन हरियाणा में कांग्रेस का हाथ मजबूत करने में वो नाकाम रहे हैं। उनके नाम पे ही एक तरह से ये चुनाव लड़ा जा रहा था और ये कहा जा रहा था कि कुमारी सैलजा या भूपेंद्र सिंह हुड्डा, कांग्रेस गठबंधन, कांग्रेस जो आला कमान है वो एक तरह से भूपेंद्र सिंह हुड्डा के पीछे था, उनको पूरी तरह से बैक कर रहा था। वो अपनी सीट तो बड़े मार्जिन से जीते हैं, लेकिन कांग्रेस को मजबूत नहीं कर पाए। इसके पीछे के के शर्मा जी, आप क्या रीजन देखते हैं? भूपेंद्र सिंह हुड्डा अपनी सीट पर मजबूत हैं, आपके कैंडिडेट को सत्तर हजार वोटों से हराया, लेकिन हरियाणा में वो जादू नहीं चला सके।
हूँ, केवल यही नहीं है, कांग्रेस को तो हुड्डा जी ने हरवाया हरवाया, जिसको अपना गढ़ मानते थे वहां से भी हार रहे हो। जिन सीटों पर उनको बहुत कॉन्फिडेंस रहता था, खासकर बांगर और खादर के क्षेत्र में, वहां भी कांग्रेस हार रही है, वहां हम इनसे आगे हैं उन सीटों पर। तो मैं ये कह रहा हूं कि ये, और दूसरी बात जो हार का कारण आपने कहा, मैं दो बात जरूर कहूंगा कि माननीय प्रधानमंत्री पहले भी कहा कि डबल इंजन की सरकार ने जो डेवलपमेंट के काम किए, घर घर तक जो विकास पहुंचा, उसके लिए जनता ने हमें आशीर्वाद दिया। लेकिन ठीक दूसरी तरफ जिस ढंग से कांग्रेस भ्रम की राजनीति करती है, गुमराह करने की राजनीति करती है, एक तरफ तो संविधान लहराते हैं राहुल गांधी और दूसरी तरफ जो है कहते हैं कि हम दलितों का आरक्षण खत्म कर देंगे। और दलितों को ने इसीलिए वहां पर जाके माफी मांगने की बजाय एक दलित लीडर जो इनके यहाँ थी उसको कितनी तरह अपमानित किया, वहां के लोगों को, दलित समाज को कितना अपमानित किया जो है कांग्रेस पार्टी ने। दूसरी बात
और पूरे चुनाव कैंपेन में लेकिन के के शर्मा वो तो ये कहते रहे कि नहीं, आप लोग ये लड़ाई खड़ी कर रहे हैं, आप लोग कुमारी सैलजा को सामने लेकर आ रहे हैं, ऐसी कोई लड़ाई है नहीं, जबकि अंदर खाने क्या था ये सबको मालूम है।
नहीं, मुझे एक चीज़ बताइए सर, हम जितने इंटरव्यू जो इन्होंने दिए हैं चैनलों को, बहन सल, कुमारी सलजा जी ने, वो हमारे कहने पे दिए हैं? वो झूठ है क्या? उन्होंने ही खुद कहा कि मुझे मंच पे नहीं बुलाया। दूसरी बात कि मंच पे नहीं बुलाया, मुझे कैंपेन पे नहीं बुलाया। और एक बात और है, आपके फैक्ट के लिए एक बात बता दूं कि जहां जहां राहुल गांधी जाकर लोगों से हाथ मिलवाए हैं, चाहे वो मध्य प्रदेश के अंदर देख लीजिए कमलनाथ या दिग्विजय सिंह का हाथ मिला के फोटो खिंचवाया था ना, याद होगा आपको।
जी जी।
भूपेश बघेल और टी एस बाबा सिंह, टी एस देव, इनसे भी हाथ मिलवाया था छत्तीसगढ़ में।
आप राजस्थान में गहलोत तो सचिन पायलट का हाथ मिलवा के फोटो खिंचवाया था ना, ऐसे ही हाथ मिलवाकर जो है फोटो यहाँ भूपेंद्र हुड्डा जी और शैलजा जी का भी किया था. जहां जहां राहुल गांधी ने ये काम किया वहां वहां ये कांग्रेस चुनाव हारी है. इसका सीधा सा रीजन है क्योंकि इनके अंदर ये हाथ मिला सकते हैं, ये दिल नहीं मिला सकते, मन नहीं मिला सकते।
जी ये दिल नहीं मिला सकते, ये के के शर्मा का बड़ा बयान है.
और।
Zee News.